Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी Worksheet number 15 Science Subject के बेटा 7th class के बच्चों के लिए 20 तारीख की है, ठीक है, जिसमें हमारा चैप्टर है acid and basis and salt. उससे आज हम पढ़ेंगे नेचुरल इंडिकेटर्स क्या होते हैं और हमारे चारों तरफ कौन-कौन से नेचुरल इंडिकेटर्स हैं, ठीक है। तो सबसे पहले पढ़ते हैं बेटा इंडिकेटर्स क्या होते हैं। Special types of substances which are used to uh, test whether a substance is acidic or basic is called are called indicators, ठीक है। तो देखो बेटा इंडिकेटर्स क्या होते हैं, स्पेशल टाइप के सब्सटेंस होते हैं जो क्या करते हैं, जिनको हम यूज करते हैं किस लिए, किसी भी सब्सटेंस की नेचर को जानने के लिए कि वो किस तरीके का एसिडिक है या बेसिक है। तो हमें पता है बेटा जितने भी मटेरियल होते हैं हमारे चारों तरफ वो क्या होते हैं, या तो एसिडिक होते हैं या बेसिक होते हैं, या अगर इन दोनों में से कुछ नहीं है तो वो क्या होते हैं, न्यूट्रल होते हैं, ठीक है। तो हम यही पता लगाते हैं। अब एक क्वेश्चन उठना चाहिए, but how these do so, लेकिन ये करते कैसे हैं ऐसा? तो by changing their colour in a solution containing an acidic और बेसिक सब्सटेंस। तो बेटा ये क्या करते हैं, अपना कलर चेंज कर लेते हैं जब हम इनको किस में डालते हैं, एसिडिक या बेसिक सॉल्यूशन के अंदर। तो उस रंग के हिसाब से हम बताते हैं कि ये क्या है, सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है, ठीक है। तो देखो अब नेचुरल इंडिकेटर्स कितने तरीके के होते हैं, हम कौन-कौन से यूज करते हैं बेटा। तो naturally occurring substance which are used as indicator are called natural indicators. तो वो नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस जो नेचर में पाए जाते हैं, जिनका हम यूज करते हैं इंडिकेटर्स के रूप में कि वो हमें बताते हैं कि वो क्या एसिड है या बेसिस है, तो उनको बोला जाता है नेचुरल इंडिकेटर। देखो बेटा एग्जाम्पल के तौर पर टर्मरिक ये हमें दिखाई गई है, लिटमस पेपर, ठीक है। लिटमस को हम लाइकेन जो हमारा पौधा होता है उससे प्राप्त करते हैं। चाइना रोज पेटल्स यानी कि बेटा गुड़हल का जो फूल है उसकी पत्तियों का भी हम यूज करते हैं, ठीक है। अब बेटा बारी बारी से हम जानते हैं कि किस तरीके से इनका यूज किया जाता है। तो देखो लिटमस पेपर का ये नेचुरल डाई, ये क्या होता है, नेचुरल डाई होती है। It is the most commonly used as natural indicator, और ये एक नेचुरल इंडिकेटर के तौर पर बेटा बहुत ही कॉमनली यूज होती है हर जगह पर, आपने भी देखा होगा अपने स्कूल वगैरह में। It is extracted from the lichen, ठीक है। और ये बेटा किससे होती है, लाइकेन का जो पौधा होता है उससे एक्सट्रैक्ट किया जाता है इस डाई को। It has purple colour in the distilled water. जो बेटा उबला हुआ पानी होता है जिसको हम उबाल लेते हैं उसको बोलते हैं डिस्टिल्ड वाटर, तो उसमें ये कैसा कलर देती है, पर्पल, ठीक है। It is available in the form of solution as well as strips of the paper. और बेटा ये हमें एक सॉल्यूशन के रूप में भी मिलती है और चाहे हमें एक इस तरीके की स्ट्रिप्स आती हैं इसके लिटमस पेपर की, ठीक है, इस तरीके से भी अवेलेबल होती है। एक ब्लू कलर का होता है और एक रेड कलर का होता है।
अब these strips are known as litmus paper, इनको हम लिटमस पेपर बोलते हैं। Litmus paper is of two types, red litmus and blue litmus, ठीक है। अब बेटा when blue litmus is added to the acidic solution it turns red, यानी कि बेटा क्या होता है जब हम एसिडिक सॉल्यूशन के अंदर हम किसको डालते हैं, ब्लू लिटमस को डालते हैं, तो ये किसमें हो जाता है, रेड में। तो आप याद कर लो ए बी, यानी कि एसिडिक सॉल्यूशन क्या करता है, ब्लू को रेड में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। और रेड लिटमस पेपर को बेटा बेसिक सॉल्यूशन किसमें कन्वर्ट करता है, ब्लू में। और देखो बेटा इसने क्या किया, ब्लू को रेड में और रेड को तो रेड ही रहता है, ठीक है। अब बात करते हैं बेसिक सॉल्यूशन की, तो बेसिक क्या करता है बेटा, बेसिक जो है रेड को ब्लू में कन्वर्ट कर देता है और ब्लू वाला तो ब्लू ही रहता है। तो आप याद रखो बी आर बी, ठीक है, ऐसे याद रख लो, ब्लू को ब्लू में कन्वर्ट कर देता है और ये एसिड जो है, एसिड एक तरीके से खतरनाक होता है, तो आप और खतरनाक का बेटा हम साइन कौन सा यूज करते हैं, रेड कलर। तो आप ऐसे याद कर लो कि एसिडिक जो होगा वो क्या करेगा, खतरे का निशान है, यानी कि रेड कलर में वो कन्वर्ट कर देता है लिटमस पेपर को, ओके। अब बात करते हैं बेटा सेकंड टर्मरिक की, तो it changes its colour from yellow to red in basic solution but remains yellow in acidic solution. अब बेटा देखो जो टर्मरिक होता है, हल्दी, ये क्या करती है, तुम देखते होंगे तुम्हारे कपड़ों पर कई बार दाग लग जाते हैं, तो उनको जब तुम साबुन से साफ़ करते हो तो क्या होता है, रेड कलर के हो जाते हैं। तो ये एक तरीके का इंडिकेटर है। उसने हमें क्या पता है जो, और क्या करता है बेटा टर्मरिक, इसका येलो कलर रेड में कन्वर्ट हो जाता है किस सॉल्यूशन में, बेसिक में। तो जो आपने साबुन का यूज किया वो रेड में कन्वर्ट हुआ, तो इससे हमें क्या पता चला, जो साबुन है वो कैसा सॉल्यूशन है, बेसिक, ठीक है। और remain yellow in the acidic solution, और जो बेटा एसिडिक सॉल्यूशन है उसमें ये येलो ही रहता है। जैसे नींबू हो गया तो नींबू के पानी में क्या होता है, सॉल्यूशन में डालोगे तो कोई कलर चेंज नहीं होता हल्दी का, ठीक है। अब थर्ड की बात करते हैं बेटा चाइना रोज़, यानी कि गुड़हल के फूल की। China rose indicate indicator turns acidic solution to the dark pink magenta. तो बेटा देखो ये डार्क पिंक मेजेंटा कलर में चेंज कर देती है, कब, एसिडिक सॉल्यूशन में, गुड़हल का जो फूल होता है उसकी पेटल्स। और बेसिक सॉल्यूशन में इनका कलर कैसा हो जाता है, ग्रीन कलर का हो जाता है, ठीक है। अब बेटा एक और इम्पोर्टेंट चीज़ जानते हैं हम यहाँ से एसिड रेन के बारे में। एसिड रेन क्या होती है? The rain become acidic because carbon dioxide, sulphur dioxide और nitrogen dioxide which are released into the air as pollutants. यानी कि बेटा जो कारखाने, फैक्ट्रियाँ हैं या गाड़ियाँ, वाहन, व्हीकल्स चल रहे हैं, उनसे जो भी गैसेज निकलती है, पोल्यूशन निकलता है, वो एयर में जाता है। यानी कि वो कौन कौन से होते हैं, सल्फर डाइऑक्साइड गैस हो गई, कार्बन डाइऑक्साइड गैस हो गई, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस हो गई, ठीक है। अब ये क्या करते हैं, जब बारिश का टाइम आता है तो उस समय पर ये वातावरण से उसमें मिल जाती हैं, उसके पानी के साथ डिजोल्व हो जाती है in the rain drops to form car. और क्या बनाती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड तो carbonic acid, sulphur dioxide sulphuric acid और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड नाइट्रिक एसिड को बनाती हैं रिस्पेक्टिवली, ठीक है।
अब बेटा ये क्या करता है, acid rain can cause damage to the buildings, historical monument, plants and animal. ये एसिडिक रेन जो बेटा हम सबको हानि पहुंचाती है, जैसे कि बिल्डिंग्स हो गई, आपने देखा होगा ताजमहल जो है उसका कलर येलो होता जा रहा है, क्यों? क्योंकि जो उस पर एसिड रेन पड़ते हैं उसकी वजह से इसका कलर येलो होता जा रहा है, ठीक है। ऐसी हमारे और भी ऐतिहासिक इमारत हैं, वो भी क्या होते हैं, वो भी उसका कलर चेंज कर देते हैं, ठीक है। मतलब उन ऐतिहासिक इमारतों का कलर भी चेंज हो जाता है, ठीक है। प्लांट्स हो गए, एनिमल हो गए, इन पर भी बेटा इनका बुरा इफेक्ट पड़ता है। अब इसके हम क्वेश्चन आंसर करते हैं। तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is, what are the natural indicator. तो नेचुरल इंडिकेटर कौन कौन से हैं बेटा, या किसको कहते हैं, तो हमने यहीं पर पढ़ा था। Naturally occurring substance which are used as indicators are called natural indicators. For example turmeric, litmus और चाइना रोज पेटल, ये सारे क्या हैं, नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस हैं जिनको नेचुरल इंडिकेटर बोला जाता है। अब बेटा देखो सेकंड क्वेश्चन क्या है, China rose indicator turns basic solution किसको, किस में कन्वर्ट करती है बेटा, गुड़हल जो है वो किस में कन्वर्ट कर देती है बेसिक सॉल्यूशन को, ग्रीन, ठीक है। अब turmeric change its colour from dash, यानी कि येलो, इसका कलर कैसा होता है, येलो, येलो से किस में हो जाती है, रेड में, किस में, बेसिक सॉल्यूशन के अंदर। What change do you observe on red litmus paper in acidic medium, तो क्या कहोगे, in acidic medium, in acidic medium, ठीक है, आप लिखोगे in acidic medium red colour, red litmus, देखो in acidic medium there is no change, आप ये लिख देना, रुको एक मिनट बेटा, in red litmus there is no change, फिर लिखोगे in basic medium, in basic medium red colour, red litmus turn into blue, ठीक है, इनटू ब्लू लिटमस, ओके, ये लिख दोगे। अब फोर्थ क्वेश्चन क्या है, the three main gases that are cause acid rain, तो बेटा क्या लिखोगे, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, ऊपर से दिखाती हूँ मैं आपको, देखो ये लिख दोगे कार्बन डाइऑक्साइड पहले में, फिर सल्फर डाइऑक्साइड, फिर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ओके। ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतना ही बेटा, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.